नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और इस 9 जून 2020 के एडिटोरियल डिस्कशन में मैं आपका स्वागत करता हूं। पहला आर्टिकल जो हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, इसका टाइटल आप सामने देख सकते हैं, who is afraid of monetization of the deficit. यहां पे बात की गई है कि जो डायरेक्ट मोनेटाइजेशन होता है डेफिसिट का, जिसमें सीधे सीधे आरबीआई करेंटी, करेंसी को प्रिंट करके गवर्नमेंट को देती है, उसमें क्या खामियां हैं, क्या गलतियां हैं, इसको हम इस आर्टिकल में समझने की कोशिश करेंगे। जो अगला आर्टिकल है दोस्तों वो है the critical role of decentralised responses. देखिए कोविड नाइनटीन फैल गया है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स स्टेट गवर्नमेंट्स काम कर रही हैं इसके ऊपर। यहां पे जो ऑथर है उनका यह कहना है कि केवल सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट से काम नहीं चलेगा, लोकल गवर्नमेंट का भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। और चूंकि अगर लोकल गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट कराना है तो लोकल गवर्नमेंट को पैसे देने पड़ेंगे। पैसे देने के क्या-क्या सोर्सेज, उसके बारे में यहाँ पे बात की गई, तो लोकल फाइनेंस के बारे में बताया गया है, म्युनिसिपैलिटीज को पैसा किस तरीके से देना है, एक कोरोना कंटेनमेंट बॉन्ड की बात करी गई है, एमपी फंड स्कीम को रद्द किया गया है, कहा गया है उसके पैसे को म्युनिसिपैलिटीज और पंचायत को दिया जा सकता है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 को बदलने की बात की गई है। तो ये सब चीजें देखेंगे। आगे देखिए ये एक आर्टिकल है, स्टेप बाय स्टेप एलएसी पे स्टैंड ऑफ चल रहा है। यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं बताया गया, यहाँ पे यही बताया गया कि अभी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के बीच में बात हुई है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बेसिस पे, और रीजनल कमांडर्स के बीच में बात हुई है सीधे सीधे बैठ के, चाइना की तरफ वाली एलएसी है वहां पे। तो इस बातचीत में कुछ खास निकला नहीं और ये कहा जा रहा है कि अगले कुछ महीनों तक हो सकता है कि लॉकडाउन, ये जो एलएसी का स्टैंड ऑफ है ये चलता रहे। तो आगे क्या होगा वो समय ही बताएगा, तो इस आर्टिकल को ज्यादा डिस्कस करेंगे नहीं, इसमें कुछ खास है नहीं। नेक्स्ट एक ये आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों, सेलिंग स्पेस। इसमें क्या है कि अभी आपको पता है कि नासा और स्पेसएक्स के पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू कुछ एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजा गया है, इसके बारे में बात करेंगे। कॉस्ट कटिंग की बात होगी यहाँ पे। फिर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि जो हमारा मार्स, मार्स ऑर्बिटर मिशन गया था जिसमें एक किलोमीटर का सात रुपए खर्चा आया था केवल इंडियन गवर्नमेंट को, इसके बारे में बात की गई है। तो ये सब चीजें आपको बताऊंगा। नेक्स्ट आर्टिकल है देखिए उसको resume dialogue with Nepal now. इसको मैं डिस्कस इसलिए नहीं कर रहा हूं, इसको मैं इसलिए डिस्कस नहीं कर रहा हूं, देखिए इसके अंदर जो कुछ भी इंफॉर्मेशन है वो इन वन फॉर्म और द अदर मैं आपको पहले बता चुका हूं। इस आर्टिकल में बस ये बोला गया है कि इंडिया को नेपाल के साथ सीधे सीधे बातचीत शुरू करनी चाहिए। अभी के लिए इंडिया ने नेपाल को बोला है कि जब लॉकडाउन खत्म होगा तब बातचीत करेंगे, बट ऑथर यहां पे बोल रहा है कि सीधे सीधे बातचीत शुरू करनी चाहिए, भले वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे हो, तो ये कहा गया है। और जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है आपका फाइटिंग सी ब्लाइंडनेस। ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है दोस्तों, इसको कैप्टन डी के शर्मा ने लिखा है, ये रिटायर्ड नेवल ऑफिसर है, पहले ये इंडियन नेवी के स्पोक्स पर्सन भी थे। इनका ये बोलना है कि इंडिया के पास दो Aircraft Carrier हैं, एक आईएनएस विक्रमादित्य है, एक आईएनएस विक्रांत है। तीसरे Aircraft Carrier पे फिलहाल के लिए कुछ सोर्सेज ने ऐसा बोला है, डिफेंस मिनिस्ट्री के सोर्सेज ने बोला है कि हमें तीसरे एयरक्राफ्ट की जरूरत नहीं है, अभी के लिए आर्मी और एयरफोर्स पे ध्यान देने की जरूरत है। तो उसके अगेंस्ट में यहाँ डीके शर्मा जी ने बोला है हिस्ट्री, हिस्ट्री को कोट करके कि हमें तीसरे Aircraft Carrier की क्यों जरूरत है और उसको इग्नोर करना क्यों हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। तो ये आर्टिकल्स मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। बिना टाइम वेस्ट किए पहले आर्टिकल पे बात करते हैं, वो है who is afraid of Monetization of the Deficit. इसके बारे में देखते हैं। आर्टिकल को लिखा है टीटी राममोहन जी ने, ये आईआईएम अहमदाबाद में एक प्रोफेसर है, तो इनके पॉइंट्स में थोड़ा वजन है, पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, मूडी ने हमारी रेटिंग्स को डाउनग्रेड कर दिया है और अगर एक रेटिंग को और डाउनग्रेड किया तो जो इंडिया के बॉन्ड्स हैं वो पहुंच जाएंगे जंक कैटेगरी में। मूडी वाली वीडियो में ऑलरेडी बना रखी है दोस्तों, आप जाके देख सकते हैं। Issues in News वाली प्लेलिस्ट में आपको वो वीडियो मिल जाएगी। यहां पे ऑथर ने यह बताया कि देखिए, मूडी का रेटिंग्स को डाउनग्रेड करना एक स्टार्क रिमाइंडर की तरह काम कर सकता है, क्योंकि अगर मूडी ने हमारी एक रेटिंग और डाउन करी तो देखिए जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स आके हमारे बॉन्ड मार्केट में पैसा लगा रहे हैं, हमारे स्टॉक मार्केट में पैसा लगा रहे हैं, वो बहुत बल्क में हमारे देश से बाहर निकल जाएंगे और हमारी फाइनेंशियल रेटिंग्स पूरे दुनिया में गिर जाएगी। एक फॉरेन एक्सचेंज क्राइसिस शुरू हो सकती है इससे, हमारे रुपी डेप्रिशिएट कर सकता है। ऑलरेडी रुपी डेप्रिशिएट कर रहा है दोस्तों, आपको पता है कोरोना वायरस से पहले यूएसडी से जो रुपी का एक्सचेंज रेट चल रहा था वो सत्तर इकहत्तर रुपए चल रहा था, अभी कुछ दिन पहले छिहत्तर सेवेंटी सिक्स रुपीज पहुंच गया। तो ये डेप्रिसिएशन ही तो है। और हो सकता है कि अगर एक रेटिंग और गिरा दी मूडी ने और बाकी की जो आपकी रेटिंग एजेंसीज है इन्होंने, स्टैंडर्ड एंड पुअर ने, तो उस केस में ये हो सकता है कि हमारा जो रुपी है वो और डिप्रिशिएट हो जाए, हमारा फॉरेन एक्सचेंज और कम हो जाए। तो जरूरी है कि जो पैसा बाहर से आ रहा है हमारे देश में, ये आना बंद नहीं होना चाहिए। इसके लिए हमारी रेटिंग रहना सही है। अब अगर इस चीज को सही करना है तो हमको उन फैक्टर्स पे ध्यान देना होगा जो मोदी ने अपनी रिपोर्ट में बोला है। मोदी ने क्या बोला कि देखिए, हम आपकी जो रेटिंग गिरा रहे हैं वो कोरोना वायरस की वजह से नहीं गिरा रहे हैं, कोरोना वायरस के पहले जो फैक्टर्स हुए हैं उसकी वजह से हम रेटिंग गिरा रहे हैं। चार फैक्टर्स थे, वो चार फैक्टर्स मैंने अपनी ओरिजिनल वीडियो में बताए थे। अब यहां पे ध्यान देने वाली बात क्या है, ऑथर ने यहां पे कुछ फैक्टर्स दिए। ऑथर ने बोला है कि जो कंबाइंड फिस्कल Deficit होगी सेंटर और स्टेट्स की वो 12% तक पहुंच सकती है। इनफैक्ट बहुत सारे लोगों ने बोला है कि 15% तक पहुंच सकती है। यहां पे इस आर्टिकल में ऑथर ने 12% लिखा है। फिर मूडी ये कह रहा है कि भाई जो पब्लिक डेप्ट टू जीडीपी रेशियो है, यानी जो हमारी टोटल जीडीपी और जितना हमारा पब्लिक डेप्ट है सेंटर और स्टेट दोनों का मिला के, वो फिलहाल के लिए कोरोना से पहले 72% था, कोरोना के बाद पहुंच के 84% हो सकता है 2020-21 में।
ये सब बोला गया है। फिर कोरोना से पहले जो बैंकिंग सेक्टर के नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स थे, जितने उन्होंने एडवांसेस दिए उसमें से कितने नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गए, तो वो थे 9%। यानी अगर 100% लोन में घुमा रखा है, एडवांसेस मतलब लोन में घुमाना, तो उसमें से 9% आपका एनपीए हो रखा है कोरोना से पहले। अब चूंकि कोरोना आ गया है, सारे बिजनेस बंद पड़े हैं, तो बैंकिंग सेक्टर पे स्ट्रेस आएगा। ये हो सकता है कि और नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हमारे सामने आ जाए। इसके बदले में क्या बोला है ऑथर ने कि गवर्नमेंट एड्रेस करने के लिए क्या कह रही है, गवर्नमेंट कह रही है कि भाई जो डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलस होगा ये हम केवल 1% ऑफ द जीडीपी रखने वाले हैं। देखिए जो हमारी गवर्नमेंट है दोस्तों, जब से ये पावर में आई है तब से ये फिस्कल Deficit को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है। फिस्कल Deficit मैं पहले बता चुका हूं, थोड़ा सा आपको और बता देता हूं। मान लीजिए गवर्नमेंट खर्चा करती है 100 रुपया और गवर्नमेंट की कमाई है 80 रुपया, तो गवर्नमेंट 20 रुपया एक्स्ट्रा खर्चा कर रही है। तो ये 20 रुपए एक्स्ट्रा खर्चा करने के लिए वो मार्केट से पैसा उठाएगी, मार्केट से पैसा बोरो करेगी, और ये 20 रुपए होगी इस गवर्नमेंट की फिस्कल Deficit. और इस फिस्कल Deficit को कैलकुलेट किया जाता है as a percentage of GDP. जब से ये मोदी सरकार 2014 से पावर में आई है, इसकी कोशिश रही है कि 3 से 3.1% तक हम अपनी फिस्कल Deficit को कंटेन करें, बट अब तक कर नहीं पाए, क्योंकि पहले इकोनॉमी की हालत बहुत खराब थी और अब तो कोरोना के बाद और खराब होने वाली, हो सकता है 12-15% तक हमारी फिस्कल Deficit चली जाए। अब यहां पे एक चीज निकल के आती है, डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई। ये क्या चीज है? डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई वो पैसा है जो कि गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी की वजह से बाजार में उतारेगी और उसकी वजह से हमारी फिस्कल Deficit बढ़ सकती है। नॉर्मल केस में फिस्कल Deficit बढ़ती है जब ग्रोथ स्लो है, तो ग्रोथ कम होगी, सरकार को एक्सपेंडिचर जितना है वो करना ही पड़ेगा, उसका पैसा आ कम रहा है, चूंकि ग्रोथ कम हो रही, ग्रोथ ज्यादा होगी तो टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगा, सरकार के पैसा, पास पैसा ज्यादा आएगा। तो एक तो होता है फिस्कल Deficit बढ़ती है स्लो ग्रोथ की वजह से, एक फिस्कल Deficit बढ़ती है जब डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई देती है सरकार। सरकार ने बोला है कि हम मैक्सिमम 1% का डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई देंगे, लेकिन यहां पे ऑथर का यह कहना है कि इतना कम डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई देना सही नहीं है। पूरी दुनिया में फिस्कल ये डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलाई बहुत ज्यादा अमाउंट में दिया जा रहा है। प्रॉब्लम यह है कि जो रेटिंग एजेंसीज हैं इनको भी खुश करना है, तो रेटिंग एजेंसीज को खुश करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप अपनी फिस्कल Deficit को कंट्रोल में रखें। उसके लिए आप अपने पब्लिक डेप्ट को कंट्रोल में रखें। जो पैसा आप मार्केट से उठा रहे हैं, लोगों से उठा रहे हैं, दुनिया से उठा रहे हैं, उसको कंट्रोल में रखें। अब इस पब्लिक डेप्ट को कंट्रोल में रखने के लिए करा क्या जाए, क्योंकि यहां पे ऑथर साफ-साफ ये बोल रहा है कि सेक्टर की हालत इतनी खराब हो गई कि अब गवर्नमेंट सीधे-सीधे बिजनेसेस को पैसा दे और बिजनेस इकोनॉमिक प्रोडक्शन करेंगे, वो पॉसिबिलिटी नहीं है। जरूरी यह है कि गवर्नमेंट अब स्पेंडिंग करे और गवर्नमेंट की स्पेंडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में होनी चाहिए, ये बात बोली गई है।
तो जरूरी यह है कि भाई पब्लिक डेप्ट ना बढ़े लेकिन खर्चा बढ़े इकोनॉमी में, तो डिस्क्रिशनरी फिस्कल स्टिमुलस बढ़े बट पब्लिक डेप्ट ना बढ़े। तो इसके लिए क्या बोला गया? इसके लिए बोला गया कि आप करिए Monetization ऑफ the Deficit. और ये जो Monetization ऑफ the Deficit होता है दोस्तों, इस पे बहुत सारे इकोनॉमिस्ट नाराज हो जाते हैं। इस Monetization ऑफ the Deficit में होता क्या है कि आरबीआई खूब सारा पैसा प्रिंट करके दे देगी गवर्नमेंट को, और फिर उस गवर्नमेंट उस पैसे को मार्केट में उतारेगी, स्पेंडिंग करेगी। तो पहले ये काफी होता था दोस्तों, 1997 में आरबीआई ने बोला था कि हम एक लिमिट से ज्यादा पैसा प्रिंट करके गवर्नमेंट को नहीं देंगे, और इन फैक्टर्स को ये आप कह सकते हैं इनकॉर्पोरेट किया गया था एफआरबीएम एक्ट में, fiscal responsibility in budget management act. 1997 में ये रीजंस दिए गए थे कि अगर आरबीआई पैसा प्रिंट करके गवर्नमेंट को देने लगेगी और गवर्नमेंट उसको धड़ल्ले से खत्म करने लगेगी, तो पहली बात गवर्नमेंट पैसे की कीमत नहीं समझेगी, दूसरी बात कि मार्केट में इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा हो जाएगा। इसीलिए भाई डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट सही नहीं है। हम बहुत से इकोनॉमिस्ट से अगर आप पूछोगे वो बोलेंगे डायरेक्ट मोनेटाइजेशन सही नहीं है, पैसा प्रॉपर तरीके से आना चाहिए, ठीक है। इसलिए मार्केट से अगर आप पैसा उठाओगे तो आप उसको तरीके से खर्च करोगे, लेकिन अगर आरबीआई आपको पैसा प्रिंट करके सीधे सीधे पकड़ा देगी तो आप उसको अंट संट खत्म करोगे, क्योंकि आरबीआई तो आप ही का है, गवर्नमेंट ओन करती है आरबीआई को। लेकिन यहाँ पे ऑथर का एक चीज बोलनी है कि देखिए, अगर डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट करते हैं आप, तो आरबीआई कोई फ्री में पैसा नहीं दे रही है गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट के ट्रेजरी बिल्स को खरीदेगी आरबीआई, और उस ट्रेजरी बिल्स पे ये जो गवर्नमेंट है वो आरबीआई को इंटरेस्ट भी देगी। ओके, तो आप समझिए आरबीआई जो पैसा प्रिंट करके देगी गवर्नमेंट को इस डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट में, उसके बदले में गवर्नमेंट आरबीआई को ट्रेजरी बिल्स देगी। ये सब बात बोली है। लेकिन इसके अगेंस्ट में बहुत सारी आप कह सकते हैं कि मार्केट में मिसकंसेप्शन है, ऐसा यहाँ पे ऑथर का बोलना है। बहुत सारे लोग दोस्तों यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर हमने डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट किया तो मार्केट में हमारे देश में इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा आ जाएगा। बट ऑथर का यहाँ बोलना है कि इन्फ्लेशन कैसे आएगा, लोगों के पास अनएम्प्लॉयमेंट है, लोगों के पास पैसा नहीं है, उनकी जेब में लिक्विडिटी नहीं है, फिर डिमांड बिल्कुल दबी हुई है। इन्फ्लेशन कब बढ़ेगा? जब डिमांड बढ़े, ठीक है, जब लोगों की जेब में पैसा ज्यादा हो ना। इस समय लोगों की जेब में पैसा है, लिक्विडिटी नहीं है, लोग अनएम्प्लॉयमेंट है, ऑलरेडी पैसा नहीं है और डिमांड बिल्कुल घटी हुई। तो जब ये तीनों फैक्टर्स बिल्कुल गिरे हुए हैं तो आप इन्फ्लेशन के नाम पे डायरेक्ट Monetization ऑफ Deficit को कैसे मना कर सकते हो? ये यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं टीटी राम जी। टीटी राम जी यहाँ पे एक थ्योरी को सपोर्ट कर रहे हैं और उस थ्योरी का जो नाम है वो थ्योरी है दोस्तों मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी। यहाँ पे इनका कहना है कि मॉडर्न मॉनेटरी थ्योरी किसको सपोर्ट करती है? डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट को सपोर्ट करती है। तो ये सब दोस्तों यहाँ पे बात करी गई है। अब डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, कह नहीं सकते। देखिए एक और चीज होती है जिसमें होता है ओपन मार्केट ऑपरेशंस। अब यहाँ पे मैं आपको ओपन मार्केट ऑपरेशंस नहीं समझाऊँगा दोस्तों। यहाँ पे आरबीआई खरीद फरोख्त करता है सिक्योरिटीज की मार्केट से।
ठीक है, होता क्या है अब यहाँ पे समझिए, ये जो आपका डायरेक्ट Monetization of Deficit है और ये जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस है, इनमें दो इफेक्ट्स बताए हैं यहाँ पे ऑथर ने। ऑथर ने ये बोला है कि भैया अगर ओपन मार्केट ऑपरेशंस होते हैं तो उनकी बैंक, उनका बैंक की बैलेंस शीट पे एक टेम्परेरी इफेक्ट पड़ता है। ओपन मार्केट ऑपरेशंस का बैंक की बैलेंस शीट पे एक टेम्परेरी इफेक्ट पड़ता है। और अगर आप डायरेक्ट Monetization of Deficit कर रहे हैं तो परमानेंट इफेक्ट पड़ता है बैंक की बैलेंस शीट पे। ओपन मार्केट ऑपरेशन में आरबीआई करेगी, क्या करेगी? आरबीआई मार्केट से सिक्योरिटीज को बेचेगी और खरीदेगी लिक्विडिटी को कम या बढ़ाने के लिए। इस समय पे मार्केट में पैसा आना जरूरी है, ठीक है ना। अगर इजी पॉलिसी अपना रही है आरबीआई तो ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत ज्यादा पैसा आरबीआई मार्केट में उतारेगी, ज्यादा पैसा उतारेगी तो उससे इन्फ्लेशन आ सकता है। यहाँ पे बस ये बोला जा रहा है कि भाई इस ओपन मार्केट ऑपरेशन में बैंकों को पैसा बांटने के बजाय आप एक काम करो कि इस पैसे को सीधे सीधे डायरेक्ट Monetization of बेनिफिट के थ्रू गवर्नमेंट को दे दो, और गवर्नमेंट लेड इस समय पे इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, गवर्नमेंट लेड इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग होनी चाहिए। यहाँ पे गवर्नमेंट क्या कह रही है कि प्राइवेट सेक्टर को लोगों को पैसा बचाने की बात कर रही है, छोटे-छोटे एमएसएमईज को पैसा बचाने की बात कर रही है ताकि वो डेवलपमेंट करें और उनके बेसिस पे ग्रोथ हो। वो गलत है। इस समय पे गवर्नमेंट को लीड लेनी चाहिए और सीधे डायरेक्ट Monetization ऑफ बेनिफिट से पैसा उठाना चाहिए। तो बस ये फर्क है। यहाँ पे ओपन मार्केट ऑपरेशंस और डायरेक्ट Monetization ऑफ Deficit को समझने की जरूरत है। ओके दोस्तों, डायरेक्ट Monetization ऑफ Deficit में क्या होगा, सीधे सीधे पैसा प्रिंट करेगी आरबीआई, गवर्नमेंट को दे देगी। यूरोप में बहुत होता है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक कई बार ऐसा करती है कि सीधे सीधे यूरो छापेगी और गवर्नमेंट को पकड़ा देगी। ये इंडिया में करने की जरूरत है, इसकी बात कही गई। तो ये था आर्टिकल दोस्तों। अगले आर्टिकल में चलते हैं हम लोग। अगला आर्टिकल है the critical role of decentralised response. यहां पे देखिए क्या बोला गया है। Strategies in tackling the COVID-19 crisis must include local governments being equipped and fiscally empowered. सीधी सीधी ये बात बोली गई। अभी देखिए कुछ दिन पहले एक न्यूज आई थी, 17 मई के लगभग दोस्तों ये न्यूज आई थी कि गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट से कहा है कि आप पहले स्टेट गवर्नमेंट से लगभग 3 से 3.5% of their gross state domestic product को डेप्ट के तौर पर उठा सकती है। तो जितना उनका जीएसडीपी है, जितना उस स्टेट का जीडीपी है, उसका 3 से 3.5% जो गवर्नमेंट थी वो उठा सकती थी एज अ लोन। लेकिन अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि इसका 5% आप उठा सकते हो, बशर्ते आप अपने यहां पे कुछ रिफॉर्म्स को लेके आएँगे। ऑथर ये बोल रहा है कि ये जो कंडीशनैलिटी लगाई गई है स्टेट गवर्नमेंट पे कि भाई 3.5% से 5% तक बोरोइंग को बढ़ा सकते हैं, बट उसके पहले आपको कुछ कंडीशनैलिटीज को पूरा करना पड़ेगा, ये कंडीशनैलिटी लगाना गलत है। सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कंडीशनैलिटी नहीं लगानी चाहिए, चूँकि इस समय पे लोकल फाइनेंस को इंप्रूव करने की जरूरत है, एक इमरजेंसी की सिचुएशन चल रही है।
ये ऑथर ने बोला है। ऑथर ने यह भी बोला है कि देखिए अगर कोविड 19 के क्राइसिस से जूझना है और कोविड 19 में चार मेन चीजें प्रॉब्लम कर रही हैं, एक तो इकोनॉमी प्रॉब्लम कर रही है, पैसा नहीं है, दूसरा लोगों की हेल्थ खराब कर रही है, तीसरा लोगों का डेली का वेलफेयर और खर्चा पानी, वेलफेयर लाइवलीहुड, और तीसरा रिसोर्स मोबिलाइजेशन, कि और पैसा कहां से लेके आया जाए। तो इन चैलेंजेस को अगर टैकल करना है तो सबसे बेस्ट इन चैलेंजेस को टैकल कर सकते हैं जो लोअर लेवल ऑफ गवर्नमेंट से, जैसे फॉर एग्जांपल पंचायत हो गई, म्यूनिसिपैलिटीज हो गई। तो इसके लिए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है। लेकिन यहां पे ऑथर ये बोल रहा है कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स को रिफॉर्म करने की जरूरत है, म्यूनिसिपैलिटीज और पंचायत को रिफॉर्म करने की जरूरत है, उनको ज्यादा फंक्शंस देने की जरूरत है, इन लोकल गवर्नमेंट्स को ज्यादा फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देने की जरूरत है। कई स्टेट्स में तो इन पंचायत के, इन म्यूनिसिपैलिटीज के जो फंक्शंस है वो पूरी तरीके से डिफाइंड ही नहीं है, ये बोला गया है। साथ साथ जो मेन चीज इस आर्टिकल में बोली है ऑथर ने, वो बोली है कि कैसे इन लोकल गवर्नमेंट को पैसा दिया जाए। तो उसके लिए कुछ हेड्स बताए हैं। एक हेड है आपका लोकल फाइनेंस, पैसा कैसा दिया जाए, एक एमपी लैड्स स्कीम है, एक फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के अंदर की कुछ रिकमेंडेशन है। देखते हैं दोस्तों लोकल फाइनेंस में क्या कहा गया है। लोकल फाइनेंस में बोला गया है कि जो प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्शन होता है उसको थोड़ा रिफाइन करना चाहिए। तो जो अर्बन लोकल गवर्नमेंट है दोस्तों, जो म्युनिसिपैलिटीज हैं, कहा जाता है कि जो म्युनिसिपैलिटी है, जो टोटल रेवेन्यू म्युनिसिपैलिटीज के पास आता है उसमें से जो ओन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है वो है 44%, और जो टोटल रेवेन्यू पंचायत के पास आता है तो जो उनका ओन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है वो है 5%। समझिए, अब ये ओन सोर्स ऑफ रेवेन्यू समझ रहे हो ना दोस्तों। देखिए मान लीजिए पंचायत के पास या फिर म्युनिसिपैलिटीज के पास 100 रुपए आता है। अब कुछ ऐसे टैक्सेस होते हैं जो म्युनिसिपैलिटी और पंचायत खुद लगा सकते हैं, कुछ ऐसे टैक्सेस होते, कुछ ऐसा पैसा होता है जो म्युनिसिपैलिटी और पंचायत को स्टेट गवर्नमेंट देती है। यहां पे क्या बोला जा रहा है, यहां पे यह बोला जा रहा है कि अगर 100 रुपए म्युनिसिपैलिटी के पास आ रहे हैं तो उसमें से 44 रुपए म्युनिसिपैलिटी अपने लगाए हुए टैक्सेस से वसूल रही है, और अगर 100 रुपए पंचायत के पास आ रहे हैं तो उसमें से 5 रुपए पंचायत अपने लगाए हुए टैक्सेस के थ्रू वसूल रही है। तो म्युनिसिपैलिटी के पास जो पैसा आ रहा है उसके अपने सोर्सेस से ज्यादा आ रहा है, पंचायत के पास ये अमाउंट बहुत छोटा है, यानी पंचायत जो खुद टैक्सेस लगाता है उनसे पैसा बहुत कम आ रहा है। इसलिए कहा जा रहा है कि भाई प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्शन को बढ़ाया जाना चाहिए। साफ साफ ये बोला गया। अलग अलग स्टेट्स में प्रॉपर्टी के टैक्स कलेक्शन को जमा करने का, कलेक्ट करने का जो आप कह सकते हैं मोडस ऑपरेंडी है, जो तरीका है वो अलग अलग है, इसको यूनिफॉर्म करने की जरूरत है। एक बात तो ये बोली गई है। फिर ये बोला गया कि उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड जैसे स्टेट्स में पंचायत लेवल पे, लोकल लेवल पे कोई टैक्स इकट्ठा होता ही नहीं है, जबकि अगर दुनिया से कंपेयर किया जाए तो दुनिया भर में प्रॉपर्टी टैक्स लोकल रेवेन्यू का सबसे बड़ा हिस्सा होता है, सबसे बड़ा सोर्स होता है, ये बात बोली गई है।
अगर बात की जाए 2017-18 में, तो 2017-18 में इंडिया में जो प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्ट किया गया वो था point one four, point one four percent of GDP. और वहीं पे ओईसीडी कंट्रीज की बात करें, organisation of economic cooperation and development वाली कंपनीज की बात करें, वहां पे जो प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्ट किया गया वो था 2.1% ऑफ द जीडीपी। तो आप समझ सकते हैं कि जिस जगह से हमको टैक्स लेना चाहिए उस जगह से हम टैक्स नहीं ले पा रहे हैं। प्रॉपर्टी टैक्स ठीक ठाक वसूलना चाहिए, एक बात ये बोली गई है। फिर एक और चीज कही गई है कि भाई म्युनिसिपैलिटी और जो सबर्बन पंचायत हैं वो एक काम कर सकती हैं, वो एक कोरोना कंटेनमेंट बॉन्ड मार्केट में इशू कर सकती हैं और उस कोरोना कंटेनमेंट बॉन्ड का जो कूपन रेट होगा वो मार्केट रेट से कम रखें। क्या होता है एक बॉन्ड में? देखिए दोस्तों, मान लीजिए सौ रुपए है, सौ रुपए का एक बॉन्ड है, उस बॉन्ड के ऊपर मैच्योरिटी लिखी है सौ रुपए, एक साल के लिए आपने वो बॉन्ड इशू किया, मतलब एक साल बाद जब आप बॉन्ड वापस करोगे इस म्युनिसिपैलिटी को या सबर्बन पंचायत को, तो आपको सौ रुपए मिल जाएगा। उसका एक कूपन रेट होता है मान लीजिए 96, जो कि उस पर लिस्टेड होता है। तो यह बोला गया है कि जो कूपन रेट होगा इन बॉन्ड का, उस कूपन रेट को मार्केट रेट से नीचे रखेंगे। यानी मानी कि मान लीजिए दोस्तों कि अगर मार्केट में कोई बॉन्ड इशू है उसका संतानवे रुपए कूपन रेट है, मतलब संतानवे रुपए खरीदी और एक साल बाद आपको सौ रुपए मिलेगा। तो अगर ये म्युनिसिपैलिटीज 96 रुपए का इस बॉन्ड को लिस्ट करती हैं तो ऑब्वियस सी बात है 96 रुपए के बदले में 100 रुपए एक साल के बाद मिलेगा, तो जो रेट ऑफ रिटर्न है वो इस 96 वाले केस में ज्यादा हो जाएगा, 97 वाले केस में कम हो जाएगा। तो बस यहाँ पे ऑथर ये बोल रहा है कि ये जो म्युनिसिपैलिटीज हैं, जो सबर्बन पंचायत हैं, ये कोरोना कंटेनमेंट बॉन्ड इशू करें जिसका जो कूपन रेट हो वो मार्केट रेट से कम हो, तो क्या होगा कि बैंक भी आएंगे इनके पास, म्युनिसिपैलिटीज के पास, उस कोरोना कंटेनमेंट बॉन्ड को खरीदेंगे और बॉन्ड मार्केट म्युनिसिपैलिटीज का और तेजी से बढ़ेगा इंडिया में। तो एक ये तरीका बताएगा कि कैसे ये म्युनिसिपैलिटीज और सबर्बन पंचायत मार्केट से पैसा उठा सकती हैं, ये बात बोली गई है दोस्तों। फिर एमपी लैड्स स्कीम की बात की गई। देखिए यूनियन गवर्नमेंट ने एमपी लैड्स स्कीम को दो साल के लिए कर दिया है बंद, और उस एमपी लैड स्कीम के अंदर बहुत सारा पैसा पहले से पड़ा हुआ था, तो ठीक ठाक पैसा बच गया गवर्नमेंट का। एक साल का एमपी लैड स्कीम का बजट था चार हजार करोड़ रुपए। तो अब यहां पे ऑथर बोल रहे हैं कि ये जो पैसा एमपी लैड के अंदर था इसको म्युनिसिपैलिटीज और पंचायत को देना चाहिए एक वेल डिफाइंड मैकेनिज्म के बेसिस पे, ये बात बोला गया है। फिर आपका जो फाइनेंस कमीशन है दोस्तों, फाइनेंस कमीशन के थ्रू भी देने की फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशंस है उसमें कुछ इंप्रूवमेंट की बात करी गई है, उसमें खैर जाने की जरूरत नहीं, वो थोड़ा ज्यादा ही डीप हो जाएगा। प्लस एक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है 2005, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 में एपिडेमिक्स की बात नहीं करी गई है। कहा गया है कि जरूरी है कि इस डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 को मॉडिफाई किया जाए ताकि इमर्जिंग सिचुएशन जो कि पेंडेमिक या एपिडेमिक की वजह से आई है उसको सुधारा जा सके। As simple as that.
तो ये था दोस्तों, जितना आसान तरीके से हो सका दोस्तों उतने आसान तरीके से मैंने इस आर्टिकल को आपको समझाया। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं भाई। नेक्स्ट आर्टिकल आपका बात कर रहा है सेलिंग स्पेस, स्पेस को बेचने की बात कर रही है। अभी अभी मैंने आपको बताया था दोस्तों, स्पेस एक्स जो कि एक प्राइवेट कंपनी है, उसने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में नासा के कुछ एस्ट्रोनॉट्स को भेजा है। पहले क्या होता था दोस्तों, यूएसए ने लगभग अभी से एक डिकेड पहले, 10 साल पहले ही जो ह्यूमन स्पेस लॉन्च प्रोग्राम था उसको कर दिया था बंद। यानी कि अमेरिका अपने सॉइल से ह्यूमंस को स्पेस में नहीं भेजता था। तो अमेरिका क्या करता था, ये काम रशियंस को दे दिया। आप रशियन से बोला कि आप हमारे बेसिस पे, हमारे बिहाफ पे हमारे एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेज दीजिए। और एक एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजने के लिए यूएसए रशिया को पेमेंट करता था 80 मिलियन डॉलर्स की। यहां पे क्या हुआ है, नासा ने, जो कि यूएसए की प्रीमियर स्पेस एजेंसी है, एक प्राइवेट कंपनी स्पेस एक्स जो कि एलन मस्क की है, उसके साथ एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप करी। और इस पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के चलते पहली बार स्पेस एक्स ने नासा के एस्ट्रोनॉट्स को भेजा स्पेस में। अब इससे एक रेवोल्यूशन सा उठता नजर आ रहा है। रेवोल्यूशन सा उठता क्या नजर आ रहा है? नासा चाहती है कि स्पेस एक्स स्पेस फ्लाइट्स के लिए पूरी दुनिया से कस्टमर लेके आए। यानी कि मान लीजिए अब इंडिया को अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजना है कहीं, रशिया को भेजना है, चाइना को भेजना है, ब्राजील को भेजना है, किसी भी कंट्री को स्पेस में अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजना है या किसी सैटेलाइट को भेजना है, तो उसके लिए, सॉरी, स्पेस में अपने किसी एस्ट्रोनॉट्स और सैटेलाइट को भेजना है तो उसके लिए स्पेस एक्स से बात करी जाए। यानी स्पेस एक्स ने नासा के तो एस्ट्रोनॉट्स को भेजा ही, और अब नासा चाहता है, यूएसए की गवर्नमेंट चाहती है कि स्पेस एक्स दुनिया भर के स्पेस रिक्वायरमेंट को पूरा करे कॉमर्शियली, जिससे स्पेस के फील्ड में यूएसए आगे बढ़ेगा। ये बात बोली गई है यहां पे। फिर इस ऑथर में, इस आर्टिकल में एक और चीज बताई गई कि जापान के कोई बिलियनियर है युसाका मेजावा, इन्होंने ऑलरेडी साइन अप किया है कि हम, मैं भी भाई मून जाऊंगा और मून से वापस आऊंगा। तो स्पेस में जब कॉमर्शियल प्लान्स की बात होती है तो यहां पे स्पेस एक्स एक बहुत मेजर रोल की तरह सामने आ सकती है। यानी कि भले ही इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में आपका एस्ट्रोनॉट्स को भेजना हो, या फिर कोई सैटेलाइट को ऑर्बिट में डालना हो, लो अर्थ ऑर्बिट में, या फिर कल की डेट में हो सकता है कि स्पेस एक्स इतनी बड़ी बन जाए, अभी के लिए तो नहीं, आने वाले 10, 15, 20, 30 सालों में, कि जैसे डोमेस्टिक फ्लाइट होती है ना कि आप उड़ के न्यूयॉर्क पहुंच गए, वैसे किसी को मून जाना है या स्पेस में टूरिज्म करना है तो स्पेस एक्स वो भी शुरू कर सकता है। तो ये बात करी गई है दोस्तों। तो यहां पे स्पेस एक्स को एक स्ट्रेटेजिक एसेट के साथ साथ एक कॉमर्शियल एसेट की तरह भी देख रहा है नासा, ये बात कही गई है।
अब देखिए हमारे इसरो का यहाँ पे क्या रोल हो जाता है। देखिए प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने बोला है कि भाई ISRO low technology space science को डेवलप करेगा और उसकी सर्विसेज को दुनिया भर के प्राइवेट प्लेयर्स को अवेलेबल कराएगा। यहाँ पे बोला गया कि हमारे स्पेस एक्सप्लोरेशन में भी प्राइवेट प्लेयर्स आए और इन्वेस्ट करें, ये सब बातें बोली जा रही है। कुछ दिन पहले हमारा, कुछ साल पहले हमारा मार्स ऑर्बिटर मिशन गया था, उसमें मोदी जी ने डिक्लेयर किया कि भाई मार्स ऑर्बिटर मिशन में एक किलोमीटर के ट्रेवल करने की जो कॉस्ट आई थी वो थी सात रुपया, जो कि कहा जा रहा है कि एक ऑटो रिक्शा के कॉस्ट से भी कम है बहुत जगहों पे। तो इसरो भी एक कॉम्पिटिटिव एज को लेके आ रहा है ग्लोबल मार्केट में। तो यहाँ पे क्या, बस इस आर्टिकल में दोस्तों स्पेस एक्स ने जो किया है उसको इंडिया में जो इसरो कर रही है उसके साथ कंपेयर किया जा रहा है। तो इस तरीके की जब स्पेस, स्पेस टेक्नोलॉजीज खुलेंगी तो बहुत सारे इनोवेशंस होंगे, बहुत सारे इनोवेशंस होंगे तो दुनिया भर में एंटरप्रेन्योरल एडवेंचर शुरू होंगे, ठीक है। सुपर पावर्स इस कॉमर्शियल स्पेस एक्सप्लॉयटेशन में एक दूसरे के साथ कंपीट करेंगी, कंपीट करेंगी तो स्पेस एक्सप्लोरेशन की जो कॉस्ट होगी वो नीचे आएगी। ये सब बात कही गई है। और हो सकता है कि जब एक पैन ग्लोबल लेवल पे स्पेस एंगेजमेंट ज्यादा होगा तो स्पेस का न्यूक्लियराइजेशन या स्पेस का वेपनाइजेशन भी नहीं होगा। ये सब बातें बोली गई दोस्तों। तो अभी के लिए ये आर्टिकल खत्म होता है, आगे चलते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है दोस्तों जिसमें बात की गई फाइटिंग सी ब्लाइंडनेस। क्या चीज है इसको देखते हैं। देखिए यहाँ पे इस आर्टिकल को सबसे पहले तो आपको समझना है, डी के शर्मा जी ने लिखा है, ये पहले हमारी नेवल फोर्सेस में ही थे। यहाँ पे इन्होंने कुछ पॉइंट आउट किया है। पॉइंट आउट ये किया है कि कुछ डिफेंस पर्सन ने शायद पहले एक स्टेटमेंट इशू की थी कि हमें अभी एक थर्ड Aircraft Carrier की जरूरत नहीं है, एक थर्ड Aircraft Carrier बनाने की हम हालत में भी नहीं, चूंकि हमारे पास पैसा है नहीं। कोविड नाइनटीन का पैंडेमिक फैला हुआ है पूरी दुनिया में, हमारे पास एक थर्ड Aircraft Carrier को बनाने का पैसा नहीं है। तो जब इस बात को बोल दिया गया पैसा नहीं है, कहा गया कि ऑलरेडी हमारे पास दो हैं, वो दो कौन कौन से, पहले ये देखते तो भैया आईएनएस विक्रमादित्य है। ये आईएनएस विक्रमादित्य सोवियत नेवी में था पहले, उसके बाद वो रशियन नेवी में आया और फाइनली इंडिया ने उसको खरीद लिया। काफी पुराना है ये आईएनएस विक्रमादित्य। इंडिया को लगा कि हमें अपना खुद का भी एक इंडिजीनियस Aircraft Carrier होना चाहिए। Aircraft Carrier समझ रहे हैं ना, बड़े बड़े जहाज दोस्तों जो कि आपके समुंदर में चलते हैं, उन बड़े बड़े जहाजों पे हजारों की संख्या में लोग रह सकते हैं, कई सारे प्लेन्स उन जहाजों पे डिप्लॉय किए जा सकते हैं, वो प्लेन्स उन जहाजों से टेक ऑफ कर सकते हैं, उन जहाजों पे ही लैंड कर सकते हैं। तो ये होते हैं भाई Aircraft Carrier. Aircraft Carrier बहुत इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। देखिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर में Aircraft Carrier का इस्तेमाल किया था यूएसए ने और जापान ने। यूएसए के Aircraft Carrier और जापान के Aircraft Carrier के बीच में लड़ाई हुई थी। तो एयरक्राफ्ट कैरियर्स बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक फोर्स मानी जाती है। चाइना ने भी कुछ साल पहले बोला था कि लैंड फोर्स या एयर फोर्स को Aircraft Carrier से ज्यादा जरूरी नहीं माना जाता, Aircraft Carrier बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
इंडिया के पास जो दूसरा Aircraft Carrier है वो है आईएनएस विक्रांत। इसको हम लोग इंडिजीनियसली बना रहे हैं कोचीन में। कहा जा रहा है कि 2022 में ये सर्विस में आ जाएगा, बट तीसरे Aircraft Carrier की बात नहीं हो रही है। यहाँ पे शर्मा जी का ये बोलना है कि अगर आप तीसरे Aircraft Carrier को इग्नोर करेंगे तो प्रॉब्लम होने वाली है। नेवल वॉरफेयर को इग्नोर नहीं किया जा सकता, नेवल पावर को इग्नोर नहीं किया जा सकता। दूसरी बात, हमारे देश का जो 97% ऑफ द ट्रेड है वो ओशन से होके गुजरता है। तो अगर 97% ऑफ द ट्रेड ओशन से गुजर रहा है तो हमें Aircraft Carrier की जरूरत है। यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है 1965 के वॉर की, 1971 के वॉर की। 1965 के वॉर में ज्यादा नेवल एक्शन नहीं हुआ था, बट 1971 के वॉर पे ज्यादा नेवल एक्शन हुआ था दोस्तों। हुआ क्या था आपको पता है दोस्तों, 1971 में बांग्लादेश का लिबरेशन हुआ था। अब यहां मान लीजिए ये है आपका बांग्लादेश, ये इंडियन पेनिनसुला है, ये है आपका बे ऑफ बंगाल। यहां पे ईस्ट पाकिस्तान की आर्मी थी, इंडिया के साथ फाइट हो रही थी। वेस्ट पाकिस्तान इधर था, तो वेस्ट पाकिस्तान की रीइंफोर्समेंट कहां से आएगी? यहां से आएगी, समुद्र के रास्ते से आएगी। तो यहां पे एक नेवल ब्लॉकेड किया था इंडिया ने, और इस नेवल ब्लॉकेड के चलते पाकिस्तान के जो रीइंफोर्समेंट आ रहे थे वो नहीं आ पाए। तो 1 लाख जो सोल्जर्स थे ईस्ट पाकिस्तान में, उन्होंने सरेंडर कर दिया इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के सामने। तो आप समझ रहे हैं ना इस नेवल ब्लॉकेड की क्या जरूरत थी दोस्तों। अगर पाकिस्तान के रीइंफोर्समेंट समुंदर के रास्ते से बांग्लादेश में घुस जाते तो ऑब्वियस सी बात है वॉर लंबा चलता और ये 1 लाख सोल्जर्स जो कि ईस्ट पाकिस्तान के थे वो इंडिया के सामने सरेंडर नहीं करते। चूंकि जो रीइंफोर्समेंट चाह रहे थे उसको ब्लॉक कर दिया हमारी नेवी ने बे ऑफ बंगाल में, इसीलिए पाकिस्तान हार गया। तो 1971 का एग्जाम्पल देके यहाँ पे ये जो ऑथर है वो ये बता रहे हैं कि अपनी नेवल सुपीरियॉरिटी की बनाने की क्या जरूरत है। अगर हम अपनी नेवल सुपीरियॉरिटी को नहीं बढ़ाएंगे और नेवल सुपीरियॉरिटी को ऑन द बेसिस इस बात पे इग्नोर कर देंगे कि भाई कोविड नाइनटीन फैला हुआ है, हमारे पास पैसा नहीं है, तो ये हमारे लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक हो सकता है फ्यूचर में, क्योंकि हमारा 97% ऑफ द ट्रेड समुंदर से पास होता है। और यहाँ पे ऑथर ने एक बात और बोली कि देखिए जो Aircraft Carrier होते हैं, ये Aircraft Carrier 1 या 2 साल में नहीं बनते। एयरक्राफ्ट कैरियर्स को बनने में सालों लग जाते हैं, उसकी टेक्नोलॉजीज को बनने में सालों लग जाते हैं। प्लस ये बोला जा रहा है कि Aircraft Carrier को बनाने में फायदा इसलिए क्योंकि जब एक इंडिजीनियस Aircraft Carrier बनेगा तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज आएंगी, बहुत सारे एमएसएमईज इन्वॉल्व होंगी, एक बहुत बड़ी सप्लाई चेन बनेगी जिससे बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा। ये सब बातें बोली यहाँ पे डीके शर्मा जी को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे दोस्तों। तो यहाँ पे मैं अपना ये एडिटोरियल खत्म कर रहा हूँ। आई होप आपको कुछ इंपॉर्टेंट सीखने को मिलेगा इससे। Thank you for watching friends, have a great day, good bye.